Hello dear friends, welcome again. मैं mahesh kumar आपका English with mahesh sir YouTube channel की तरफ से हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज की आपकी सेकंड क्लास रहेगी filling in filling in the blanks की, ठीक है। और कुछ ग्रामेटिकल पोर्शन है, कुछ टेंसेस से रिलेटेड हैं, कुछ मोडाल से रिलेटेड हैं, कुछ आर्टिकल से रिलेटेड हैं, प्रीपोजिशन से रिलेटेड हैं, जो कि हम डिस्कस करने वाले हैं रेगुलर क्लासेस के अंदर। तो फिलिंग द ब्लैंक्स का पहला पैराग्राफ जो है ना आज करने वाले हैं हम ये। और ये क्वेश्चन जो है ना इसके अंदर तीनों ऑप्शन आपके टेंसेस से रिलेटेड हैं, वर्ब दे रखी हैं, जैसे कि क्लासेस के अंदर भी करवाया गया था। The annual function on 14 October 2013। 14 October 2013 का मतलब है 2013 की अगर बात चल रही है तो वो पास्ट की बात चल रही है, ठीक है, क्लियर पॉइंट। और सारा जो टेंस रहने वाला है, सारी जो चीज़ें रहने वाली हैं वो फिर पास्ट के अंदर ही रहने वाली हैं बच्चों। अब पहले में अगर आप ऑप्शन में देखेंगे, ध्यान से समझो, पहले में अगर ऑप्शन में देखेंगे कि एनुअल फंक्शन आपका जो दे रखा है ना, एनुअल फंक्शन, देखो यहाँ पर जो एनुअल फंक्शन दे रखा है वो अपने आप को ऑर्गेनाइज नहीं कर सकता है। तो आपको बताया गया है, पहले भी दो बार बताया गया है कि यहाँ पर एक्टिव और पैसिव फॉर्म में वर्ब यूज होती हैं, एक्टिव और पैसिव फॉर्म में वर्ब यूज होती हैं, कई बार आपको बताया गया है। तो इज़ बीइंग ऑर्गेनाइज प्रेजेंट का सेंट है, विल ऑर्गेनाइज फ्यूचर है आपका। लेकिन आपका सेकंड फॉर्म दे रखा है ऑप्शन में, देखो सेकंड फॉर्म बी ऑप्शन में ऑर्गेनाइज दे रखा है, दिखाई दे रहा होगा आपको, जिसमें मैं सर्कल कर रहा हूँ। ऑर्गेनाइज आपका सेकंड फॉर्म दे रखा होगा, बिल्कुल दे रखा है। और वॉज ऑर्गेनाइज आपका पैसिव दे रखा है सेकंड फॉर्म का ही। देखो ऑर्गेनाइज सेकंड फॉर्म होता है एक्टिव फॉर्म में और वॉज ऑर्गेनाइज, सेकंड फॉर्म होता है पैसिव फॉर्म में। एक्टिव पैसिव में डिफरेंस क्या होता है, बेसिकली एक्टिव पैसिव में डिफरेंस क्या होता है कि जो एनुअल आपका फंक्शन दे रखा है ना, ये सब्जेक्ट है ना, इस वर्ब का काम नहीं कर रहा। अगर सब्जेक्ट वर्ब का काम नहीं करता, सब्जेक्ट नॉट डूअर होता है वर्ब का, तो वर्ब कैसे आती है, पैसिव में आती है बेटा, ठीक है। तो इस हिसाब से जो आंसर हो गया ना आपका वो हो जाएगा वॉज ऑर्गेनाइज। इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, वर्क वॉज ऑर्गेनाइज हो जाएगा, क्लियर पॉइंट। तो ये आपका आंसर हो जाना है इसका। तो बी ऑप्शन, ए ऑप्शन का आपका सी ऑप्शन हो जाएगा पहला, ए ऑप्शन में आपका सी ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। The annual function was organise on 14 October 2013। The programme which the lighting of the ceremonial lamp. अब प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है, प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है, देखो बिगिन, बिगिन का मतलब है स्टार्ट हुआ है। प्रोग्राम, प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था, प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था, कब हुआ था, कैसे हुआ था, lighting of the ceremonial lamps के साथ। अच्छा, पास्ट का साथ टाइम चल रहा है तो पास्ट का टाइम चल रहा है, तो आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे बिगिंस, ए ऑप्शन दे रखा है बिगिंस, ये प्रेजेंट है, इज बिगिनिंग ये भी प्रेजेंट है, और हैज़ बिगन ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। लेकिन ये काम सारा पास्ट में चल रहा है, तो पास्ट में चल रहा है, तो इस बिहाफ पे जो आंसर आएगा ना बेटा, वो आंसर आएगा आपका बी ऑप्शन। क्या आंसर आ जाएगा, बी ऑप्शन आ जाएगा बिगेन। समझ रहे हैं बात? सेकेंड फॉर्म यूज़ हो जाएगा बिगेन। क्लियर पॉइंट। अगला जो लाइन है उसके अंदर स्टेटमेंट देखो, the principal all the guest. Principal ने वेलकम किया, प्रिंसिपल ने वेलकम किया है बेटा, प्रिंसिपल ने वेलकम किया है सभी गेस्ट का। तो ये फोर्टीन को आपका फंक्शन हुआ है, फोर्टीन मतलब पास्ट में हुआ है, तो वेलकम भी पास्ट में ही किया गया होगा। अब पास्ट का भी आपको एक ही ऑप्शन दे रखा है बच्चों, वो है आपका ऑप्शन फोर्थ ऑप्शन है वेलकम सेकेंड फॉर्म। तो ये आपका पैराग्राफ कुछ ऐसे बन जाएगा, the annual function was organise on fourteen October two thousand thirty, fourteen October two thousand thirteen. The programme began with the lighting of the ceremonial lamp and principal welcomed all the guest. Clear point. तो कुछ ऐसे आपका ये सेंटेंस आपका आ, ये फिलिंग अप ब्लैंक्स जो हैं सारे कंप्लीट होते हैं। अगला जो फिलिंग अप ब्लैंक्स है जो आपको करना है वो क्या है, I am blank to go to a hill station this time. ठीक है, तो ये कह रहा है कि भाई आप एक चीज़ ध्यान रखिए, ये क्या कह रहा है बेटा कि I am M is M R के बाद है ना, ध्यान रखना इज़ एम आर के बाद हमेशा I N G वाली फॉर्म आती है या थर्ड फॉर्म आती है। ठीक है, दो ही फॉर्म आती है, या तो आपकी थर्ड फॉर्म यूज़ होती है या फिर I N G use होती है। तो आपका जो ऑप्शन है ना, आपका जो ऑप्शन है ए ऑप्शन नहीं आएगा और ना ही फोर्थ ऑप्शन आएगा। या तो आपका I N G वाली फॉर्म आ सकता है या थर्ड फॉर्म। थर्ड फॉर्म कब आता है? जब इज़ एम आर के बाद थर्ड फॉर्म कब आता है बच्चों? इज़ एम आर के बाद थर्ड फॉर्म तभी आता है जब वो पैसिव में हो। पैसिव में मतलब सब्जेक्ट काम नहीं करे, लेकिन यहाँ पर तो आई प्लानिंग कर रहे हैं, इसीलिए सब्जेक्ट आपका डूअर है और उस बिहाफ पे ध्यान रखो कि आपका जो आंसर आने वाला है ना वो आने वाला है प्लानिंग, यानी कि I N G वाली फॉर्म आनी। अब आगे जो सेंटेंस है ना वो है लास्ट ईयर। अब ये बता रहा है पिछले साल मैंने हाँ, कहाँ का प्लान किया था, मैं कहाँ गया था, कन्याकुमारी गया था। अब लास्ट ईयर गया था तो वो तो पास्ट टेंस हो गया। क्या टेंस हो गया वो तो बेटा पास्ट टेंस हो गया। और पास्ट टेंस में आपकी सेकंड फॉर्म यूज़ होती है। पास्ट टेंस में क्या यूज़ होती है, सेकंड। वैसे भी आप ऑप्शन काट सकते हो, ये ऑप्शन में गोन दे रखा है। अब थर्ड फॉर्म विदाउट हेल्पिंग अब तो कभी नहीं आती है, गोज आई के साथ आएगा नहीं, और गोइंग फिर से I N G के without helping of I N G वाली फॉर्म नहीं आती है, तो आपका जो ऑप्शन बनेगा, आंसर बनेगा, वो वेंट बनेगा। क्लियर पॉइंट। अब दूसरी बात कह रहा है कि लास्ट ईयर मैं कन्याकुमारी गया था और इस साल इस समय मैं हिल स्टेशन जाने का प्लान कर रहा हूँ। ठीक है, अब लास्ट ऑप्शन है my friends already left for their holiday destination. अब जहाँ पर उनको जाना है ना, हॉलीडे डेस्टिनेशन है, ठीक है, हिल स्टेशन का, मेरे दोस्त वहाँ पे ऑलरेडी पहुँच गए हैं, तो वो प्रेजेंट में ही पहुँच गए हैं, पहुँच गए हैं बेटा, थर्ड फॉर्म है। अब थर्ड फॉर्म से पहले आपका हैज़ है या हैड ही आएगा, विल तो ऑप्शन आने से रहा।
अब my friends जो होगा ना, तो यहाँ पर कईयों को लगता होगा कि लास्ट ईयर नहीं, फ़िलहाल इस टाइम की बात कर रहा है, तो आज के दिन मेरे फ्रेंड्स पहले से ही वहाँ पे पहुँच गए हैं, तो प्रेजेंट में पहुँचने का काम हुआ तो वो प्रेजेंट टेंस यूज़ होगा। क्लियर पॉइंट। और प्रेजेंट टेंस के हिसाब से आई के साथ जो आएगा ना वो हैव आएगा। तो ये आपका पैराग्राफ कुछ ऐसे कंप्लीट हो जाएगा। I am planning to go to a hill station this time. Last year I went to Kanyakumari. My friend have my friends have already left for their holidays. ठीक है, क्लियर पॉइंट। तो इस तरीके से ये कुछ क्वेश्चंस थे जो आज हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं बेटा। क्लियर पॉइंट। तो आज की वीडियो में हम इतना ही करेंगे। Thanks for watching. मैं mahesh kumar आपका बहुत धन्यवाद करता हूँ। प्लीज़ चैनल को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इंग्लिश विद mahesh sir से आप पढ़ रहे हैं। Thank you very much आज की क्लास।